Hello guys, welcome back to new video. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइव बेस्ट एंड तगड़े स्मार्टफोन अंडर पंद्रह हजार। ये पांचों स्मार्टफोन इस टाइम के best and value for money smartphone है। मतलब कि पंद्रह हजार के अंदर आप जो जो स्पेसिफिकेशन एक्सपेक्ट करते हो वो सभी स्पेसिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। पंद्रह हजार के अंदर सबसे ज़्यादा स्मार्टफोन सेल होते हैं और सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन इसी प्राइस सेगमेंट में होता है कि कौन सा स्मार्टफोन हमारे लिए बेस्ट है और कौन सा स्मार्टफोन हमारे लिए बेकार है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। आज के इस वीडियो में आपका सारा जो कंफ्यूजन है क्लियर कर दूंगा और आप क्लियर हो पाओगे कि आपके लिए कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट रहेगा। सभी स्मार्टफोन का जो बेस्ट बाय लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाकर आप चेकआउट भी कर लेना और अगर आपको पसंद आए तो आप बाय भी कर सकते हो। अब मैं बताता हूँ कि आपको पंद्रह हज़ार के अंदर क्या क्या हाईएस्ट स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगा हमारे वीडियो के अंदर। तो यहाँ पर आपको आठ जीबी का बड़ा रैम, दो सौ छप्पन जीबी का बड़ा स्टोरेज, तगड़ी गेमिंग के लिए स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी का five G chipset, Snapdragon six ninety five का फाइव जी चिपसेट, जिससे कि आप हाई लेवल की गेमिंग कर सकोगे। बारह फाइव जी बैंड का सपोर्ट होगा, मतलब कि फाइव जी को लेकर आपका जो फ्यूचर है वो सिक्योर हो जाएगा। सुपर एमोलेड डिस्प्ले तो होगा ही, एक सौ बीस हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट तो होगा ही। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। और आप भी बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दो। गाइस वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता है। अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के बारे में। तो जो हमारे लिस्ट में फिफ्थ नंबर में रैंक करता है वो, वो सैमसंग की तरफ से Samsung Galaxy F twenty three five G. अगर आपको एक non Chinese true five G smartphone चाहिए देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। मतलब कि अगर आपका जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो नॉन चाइनीज स्मार्टफोन है, उसके साथ ही अगर आपको एक फाइव जी स्मार्टफोन चाहिए जिसमें कि अच्छा फीचर्स हो, देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। ट्रिपल कार्ड स्लॉट का स्पेस देखने को मिलता है, मतलब इसमें आप दो सिम लगा सकते हो प्लस एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। सिंगल मोनोस्टो स्पीकर है, फोन को अनलॉक करने के लिए साइड अनलॉक है और ये smartphone out of box Android twelve के साथ आता है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, इसको चार्ज करने के लिए पच्चीस वाट का चार्जर देखने को मिलता है। बट गाइस जो एडाप्टर है वो आपको बाहर से लेना होगा, जिसके लिए आपको तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। एडाप्टर ना देने के बजाय ये लोग तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा स्मार्टफोन का प्राइस बढ़ा देते हैं, वो ज़्यादा बेटर होता। बट ये लोग भी आईफोन का कॉपी कर रहे हैं तो क्या कर सकते हैं। इसमें लगा है स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी का five G chipset. Overall gaming performance बढ़िया मिल जाता है, डे टू डे लाइफ में तो अच्छा परफॉर्म करता ही है एंड इससे आप मीडियम सेटिंग पे अच्छे से गेम प्ले कर पाओगे। सबसे अच्छी बात है कि ये जो स्मार्टफोन टोटल बारह फाइव जी बैंड को सपोर्ट करता है, मतलब कि फाइव जी को लेकर आपका जो फ्यूचर है वो सिक्योर हो जाएगा।
6.6 इंच का full H D plus T F T display दिया है एक सौ बीस हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ और 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। डिस्प्ले भी बढ़िया मिलता है और प्राइस के अकॉर्डिंग काफी अच्छा डिस्प्ले है। यहाँ पर आपको इसके बैक में 50 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel का ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिलता है। इसके फ्रंट में लगा है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। गाइस इसके बैक वाले कैमरे से आप 4K वीडियो 30 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हो एंड फ्रंट वाले कैमरे से आप 10 वीडियो 30 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हो। ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस ठीक ठाक मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में। तो इसके छः एक सौ अट्ठाईस का जो प्राइस है वो पंद्रह हज़ार रुपये, हज़ार से पंद्रह सौ का बैंक डिस्काउंट इसमें भी आपको देखने को मिल जाएगा, उसको भी आप चेकआउट कर लेना। अब गाइस मैं बताता हूँ कि ये जो स्मार्टफोन हो किस यूजर के लिए, तो अगर आपको एक non Chinese true five G smartphone चाहिए देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। वीडियो में थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं चौथे नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में। तो जो हमारे लिस्ट में चौथे नंबर में रैंक करता है आईक्यू की तरफ से iQOO Z six five G. अगर आपको बेस्ट एंड तगड़ा गेमिंग एंड कैमरे वाले एक अच्छा स्मार्टफोन चाहिए देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। हाइब्रिड कार्ड स्लॉट का स्पेस देखने को मिलता है, मतलब इसमें आप दो सिम लगा सकते हो या फिर एक सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। सिंगल मोनोस्टेरियो स्पीकर है, फोन कॉल करने के लिए साइड और लॉक है और ये smartphone out of box Android 12 के साथ आता है। गाइस पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, इसको चार्ज करने के लिए 18 वाट का छोटा सा इनबॉक्स चार्जर भी है। एटलीस्ट 30 से 33 वाट का तो चार्जर देना चाहिए था, बट इन्होंने नहीं दिया है। यहाँ पर आपको इसके बैक में 50 megapixel plus 2 megapixel plus 2 megapixel का ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिलता है। इसके फ्रंट में लगा है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। गाइस इसके बैक एंड फ्रंट दोनों कैमरे से आप टेन वीडियो थर्टी एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हो। कैमरा परफॉर्मेंस इसका अच्छा मिलता है और प्राइस के अकॉर्डिंग काफी अच्छा परफॉर्मेंस दे देता है। इसमें लगा है स्नैपड्रैगन 695 का 5G प्रोसेसर, परफॉर्मेंस इसमें आपको काफी अच्छा मिल जाएगा। हाई ग्राफिक्स वाले गेम को हाई सेटिंग पे लॉन्ग टर्म तक खेल पाओगे। ये जो स्मार्टफोन टोटल दो फाइव जी बैंड को सपोर्ट करता है। गाइस इसमें भी एटलीस्ट पाँच से सात फाइव जी बैंड का तो सपोर्ट होना चाहिए था, बट अच्छी बात यह है कि दोनों five G band main five G band है। 6.58 इंच का full H D plus I P S L C D display दिया एक सौ बीस हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ और 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी है। पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले इसमें आपको अच्छा मिलता है। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में। तो इसके चार एक सौ अट्ठाईस का जो प्राइस है वो सोलह हज़ार रुपये एंड छः एक सौ अट्ठाईस का जो प्राइस है वो सत्रह हज़ार रुपये। हज़ार से पंद्रह सौ का बैंक डिस्काउंट भी देखने को आपको मिल जाएगा, उसको भी आप चेकआउट कर लेना। देन इफेक्टिवली इसके चार एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट है वो आपको पंद्रह हज़ार के अंदर देखने को मिलेगा और पंद्रह हज़ार के अंदर अगर आपको एक बेस्ट गेमिंग एंड कैमरे वाला स्मार्टफोन चाहिए देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। वीडियो में थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं तीसरे नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में। तो जो हमारे लिस्ट में तीसरे नंबर में रैंक करता है वो रेडमी की तरफ से Redmi Note 11T 5G। Guys ये जो स्मार्टफोन है बहुत पहले लॉन्च हुआ है, बट अभी के टाइम में भी इसमें आपको स्पेसिफिकेशन काफ़ी तगड़े देखने को मिल जाते हैं।
अगर आपको एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए पंद्रह से सोलह हज़ार के अंदर, देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। I P fifty two certified है, मतलब कि हल्का फुल्का पानी रोक सकता है। डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है। हाइब्रिड कार्ड स्लॉट का स्पेस है, मतलब इसमें आप दो सिम लगा सकते हो या फिर एक सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। फोन को अलग करने के लिए साइड लॉक है और ये smartphone out of box Android twelve के साथ आता है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, इसको तेजी से चार्ज करने के लिए तैंतीस वाट का इनबॉक्स चार्जर भी है। इसमें लगा मीडिया टेक डायमेंसिटी एट हंड्रेड टेन का फाइव जी चिपसेट और ये जो स्मार्टफोन टोटल सात फाइव जी बैंड को सपोर्ट करता है। गाइस परफॉर्मेंस जो प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। 6.6 इंच का full H D plus I P S L C D display दिया है नाइनटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ और टू फोर्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। प्राइस के अकॉर्डिंग डिस्प्ले भी काफ़ी बढ़िया मिलता है। यहाँ पर आपको इसके बैक में 50 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा देखने को मिलता है एंड इसके फ्रंट में लगा है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। गाइस इसके बैक वाले कैमरे से आप टेन टेक वीडियो 60 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हो एंड फ्रंट वाले कैमरे से आप टेन टेक वीडियो 30 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हो। कैमरा परफॉर्मेंस इसका प्राइस के अकॉर्डिंग ठीक ठाक मिलता है। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में। तो इसके छः चौसठ का जो प्राइस है वो पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये, हज़ार से पंद्रह सौ का बैंक डिस्काउंट इसमें भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको पंद्रह हज़ार के अंदर अगर बेस्ट ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं दूसरे नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में। तो जो हमारे लिस्ट में दूसरे नंबर में रैंक करता हूँ इन्फिनिक्स की तरफ से Infinix Note 12 Pro 4G। अगर आपको आठ जीबी का बड़ा रैम, दो सौ छप्पन जीबी का बड़ा स्टोरेज, बड़ी बैटरी, एक सौ आठ मेगापिक्सल का main back camera, super AMOLED display, मतलब कि अगर आपको एक तगड़ा स्मार्टफोन चाहिए देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। गाइस ये फोर जी स्मार्टफोन है, तो अगर आप फोर जी सेगमेंट में एक तगड़ा स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी तगड़े तगड़े फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। ट्रिपल कार्ड स्लॉट का स्पेस है, मतलब इसमें आप दो सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है, फोन को लॉक करने के लिए शैडो लॉक है और ये smartphone out of box Android twelve के साथ आता है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, इसको तेजी से चार्ज करने के लिए तैंतीस वाट का इनबॉक्स चार्जर भी है। 6.7 इंच का full H D plus super AMOLED display दिया है सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ और वन एटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। ओवरऑल डिस्प्ले काफी अच्छा मिलता है और 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होता तो और भी अच्छा होता। यहाँ पर आपको इसके बैक में एक सौ आठ मेगापिक्सल प्लस दो मेगापिक्सल प्लस ए लेंस का ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिलता है। इसके फ्रंट में लगा है सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। गाइस इसके फ्रंट एंड बैक दोनों कैमरे से आप टू के वीडियो थर्टी प्लस पर रिकॉर्ड कर सकते हो। ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस प्राइस के अकॉर्डिंग ठीक ठाक मिल जाता है। इसमें लगा है मीडियाटेक हीलियो जी नाइनटी नाइन का four G chipset. Gaming performance इसमें आपको प्राइस के अकॉर्डिंग काफी तगड़ा मिलता है।
अब बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में। तो इसके आठ दो सौ छप्पन का जो प्राइस है वो पंद्रह हज़ार रुपये। तो अगर आपको पंद्रह हज़ार के अंदर एक बेस्ट एंड तगड़ा ऑलराउंडर फोर जी स्मार्टफोन चाहिए देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। गाइस इसमें आपको आठ जीबी का बड़ा रैम मिल जाता है, दो सौ छप्पन जीबी का बड़ा स्टोरेज मिल जाता है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है, एक सौ आठ मेगापिक्सल का मेन बैक कैमरा मिल जाता है, मतलब कि सब कुछ आपको एकदम बेस्ट लेवल का मिल जाता है। अब हम लोग आ चुके हैं वीडियो के एंड में और हम लोग बात करेंगे पहले नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में। उससे पहले मैं आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो किस बात का इंतजार करें, इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए। गाइस वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता है। तो जो हमारे लिस्ट में पहले नंबर में रैंक करता है वो पोको की तरफ से Poco X four pro five G. अगर आपको बेस्ट एंड तगड़ा ऑलराउंडर फाइव जी स्मार्टफोन चाहिए देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। प्राइस के अकॉर्डिंग काफी तगड़े तगड़े फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, मतलब कि one of the best smartphone under पंद्रह से सोलह हजार। बट गाइस इस स्मार्टफोन का जो रिव्यू आता है वो अच्छा नहीं आता है, तो आप सोच समझ के लेना। इसमें स्पेसिफिकेशन तो काफ़ी तगड़ा तगड़ा दिया है, बट इसका जो रिव्यू आता है, जो यूजर्स जिन्होंने ये स्मार्टफोन लिया है वो अच्छा रिव्यू नहीं देते हैं। तो अब बात कर लेते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो ये smartphone I P fifty three certified है, डुअल स्टूडियो स्पीकर देखने को मिलता है, हाइब्रिड कार्ड स्लॉट का स्पेस है, मतलब इसमें आप दो सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। फोन को अनलॉक करने के लिए साइड और लॉक है और ये smartphone out of box Android eleven के साथ आता है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी एंड इसको तेजी से चार्ज करने के लिए सिक्सटी सेवन वाट का सुपर डार्ट चार्जर भी है। सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच का full H D plus AMOLED display दिया है एक सौ बीस हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ और तीन सौ साठ हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले यहाँ पर आपको एकदम टॉप नॉच का मिल जाएगा। इसमें भी लगा स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव का फाइव जी प्रोसेसर। परफॉर्मेंस को लेकर आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा, परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़बरदस्त मिलता है। ये जो स्मार्टफोन टोटल आठ फाइव जी बैंड को सपोर्ट करता है, मतलब कि फाइव जी को लेकर आपका जो फ्यूचर है वो सिक्योर हो जाएगा। यहाँ पर आपको इसके बैक में sixty four mega pixel plus eight mega pixel plus two mega pixel का ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिलता है। इसके फ्रंट में लगा है सिक्सटीन मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा। गाइस इसके बैक एंड फ्रंट दोनों कैमरे से आप टेन वीडियो थर्टी प्लस पर रिकॉर्ड कर सकते हो। कैमरा परफॉर्मेंस इसका ठीक ठाक है, ना ही ज़्यादा हाई लेवल का है ना ही ज़्यादा लो लेवल का है। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में। तो इसके छः चौसठ का जो प्राइस है वो सोलह हज़ार रुपये एंड छः एक सौ अट्ठाईस का जो प्राइस है वो सत्रह हज़ार रुपये। हज़ार से पंद्रह सौ का बैंक डिस्काउंट में मिल जाएगा, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हो। देन इफेक्टिवली इसके छः चौसठ वाला जो वेरिएंट है वो आपको पंद्रह हज़ार के अंडर देखने को मिलेगा। तो अगर आपको पंद्रह हज़ार के अंदर एक बेस्ट एंड तगड़ा ऑलराउंडर फाइव जी स्मार्टफोन चाहिए देन डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो। प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी तगड़े तगड़े फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का मेन कैमरा मिल जाएगा, सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगा, सिक्सटी सेवन वाट का सुपर डार्ट चार्जर मिल जाएगा।
सब कुछ आपको बढ़िया लेवल का मिल जाता है। तो ये थे इस टाइम के टॉप फाइव बेस्ट एंड तगड़े स्मार्टफोन अंडर पंद्रह हज़ार। और अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हो तो इस वीडियो को बिना लाइक किए मत जाइएगा और चैनल पर नए तो चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। गाइस वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता है। और सभी स्मार्टफोन का जो बेस्ट बाय लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से जाकर आप चेकआउट भी कर लेना और अगर आपको पसंद आए तो आप बाय भी कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
जो लोग ये वीडियो देख रहा है ना, प्लीज मत देख। अगर देख रहे हो ना तो प्लीज इसको लाइक और फॉलो करके आगे बढ़ा दीजिए। ये लड़का बहुत ही मेहनत कर रहा है। प्लीज इस वीडियो को वायरल कर दो और सुपर से डुपर बना दो प्लीज।